हेलो एवरीवन, आज का हमारा सवाल है which one of the following is not formed when acetone reacts with 2-pentanone in the presence of dilute NaOH followed by heating. तो देखिएगा यहाँ पे जब acetone रिएक्ट कर रहा है, acetone आपका होता है C H three C O C H three और 2-pentanone, 2-pentanone की यदि हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा 2-pentanone। इसको रिएक्ट करवाया जा रहा है dilute NaOH के साथ और साथ में हीट किया जा रहा है। तो देखो ये ketone ketone with alpha hydrogen है, dilute NaOH के साथ रिएक्शन हो रहा है, तो ये आपका क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन रिएक्शन का एग्जांपल है। क्रॉस अल्डोल कंडेंसेशन क्यों? क्योंकि यहाँ पे दो डिफरेंट कीटोन्स प्रेजेंट है, इसलिए। नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स की यदि हम बात करें तो यहाँ पे देखो बहुत सारे प्रोडक्ट बन सकते हैं। बहुत सारे मीन्स acetone जब acetone के साथ कंबाइन करेगा तो एक प्रोडक्ट बनेगा, ये आपका सेल्फ हो जाएगा। जब 2-pentanone खुद 2-pentanone के साथ रिएक्ट करेगा तो दूसरा प्रोडक्ट हो जाएगा। फिर आपका acetone इस 2-pentanone के साथ रिएक्ट कर सकता है, फिर ये वाला इस पे अटैक कर सकता है। तो इस तरह से आपके बहुत सारे प्रोडक्ट मिल सकते हैं। तो यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स बनाए गए हैं, आपको बताना है कि इनमें से कौन सा प्रोडक्ट नहीं बनेगा। तो देखिए आपके पास दो ऑप्शन है यहाँ पे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। एक तो है कि आप इस दोनों से सारे प्रोडक्ट्स बना लो और उसके बाद सारे ऑप्शंस को चेक करो कि कौन सा ऑप्शन नहीं गिवन है, एक तो ये ऑप्शन है। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप रिएक्टेंट से पहचान कर लो कि रिएक्टेंट से क्या, सॉरी, जो प्रोडक्ट यहाँ पे ऑप्शंस में गिवन है इससे क्या ये रिएक्टेंट्स आप ऑब्टेन कर सकते हो, तो आपको आंसर मिल जाएगा कि इसमें से कौन सा ऐसा प्रोडक्ट है जिससे हम ये रिएक्टेंट्स को ऑब्टेन नहीं कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको करना क्या होता है, तो देखो आप अल्डोल कंडेंसेशन का रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनाना तो जानते हो, अब प्रोडक्ट यदि दिया है तो उससे अल्डोल कंडेंसेशन का रिएक्टेंट को कैसे पहचानते हैं वो भी मैं बता देता हूँ। करना क्या होता है इसमें, सिंपली आपको सिंपली जहां पे डबल बॉन्ड है उसको ब्रेक करना है और एक साइड आपको H2, देखो एक्चुअली में जैसे मैं एक प्रोडक्ट बनाकर बता देता हूँ एग्जांपल के लिए होता क्या एक्चुअल में, आ, जैसे यहाँ पे आपका CH3 है तो CH3 में मैंने एक हाइड्रोजन को अलग कर दिया, ये अल्फा हाइड्रोजन हो गया, H plus निकल जाएगा, यहाँ पे माइनस आएगा, इस CO को बॉन्ड को ब्रेक करते हैं ये आपका यहाँ पे जाके जुड़ जाता है। तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट आपका मिलता है वो कुछ ये मिलता है CH3, जिस पे अटैक हो रहा है उसको हम पहले यहाँ लिख दिए OH, ये CH3 को मैंने नीचे कर दिया, ये जो CH3 था इसको मैंने नीचे लटका दिया, C डबल बॉन्ड को ब्रेक कर दिया, O पे माइनस आएगा, बाद में ये वाटर से H plus लेकर OH में कन्वर्ट हो जाता है, और ये जो CH2 इस कार्बन पे आके लग जाता है, तो ये लगा दिया मैंने CH2। अब उसके बाद जो ग्रुप जैसे लगा हुआ था एज it is लगा दिया, CO के आगे तीन कार्बन है, तीन कार्बन लगा दिया। फिर यहाँ पे आपका हीट दिया है तो हीट क्या करेगा, वाटर एलिमिनेट कर देगा, यहाँ से OH निकाल देगा और यहाँ से एक H निकाल देगा, यहाँ पे आपका डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो इस तरह से यदि हम यहाँ पे प्रोडक्ट की बात करें तो ये आपका OH गायब हो जाएगा, ये एक H भी गायब हो जाएगा और इस तरह से आपका ये वाला प्रोडक्ट मिल जाएगा। यदि हमको वापस यदि रिएक्टेंट चाहिए, ये प्रोडक्ट बन गया अल्डोल कंडेंसेशन का, यदि वापस रिएक्टेंट चाहिए तो आप क्या करोगे, तो आपको ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं, ये डबल बॉन्ड को फिर से ब्रेक कर दो। इधर साइड आप डबल, देखिए जिस साइड कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है उस साइड आप दो हाइड्रोजन दे दो, और जिस साइड आपका हाइड्रोकार्बन पार्ट है उस साइड आप डबल बॉन्ड ओ दे दो, आपका प्रोडक्ट बनकर तैयार। मतलब आपको वापस फिर से एच टू ऐड कर देना इस रिएक्टेंट में, यानी अल्कीन को तोड़ना है और आपको वापस एच टू ओ ऐड कर देना। किस तरह से एच टू ऐड करना है, एक साइड एच टू ऐड करेंगे, दो हाइड्रोजन देंगे और एक साइड एक ऑक्सीजन देंगे। ऑक्सीजन किधर देना है, उस साइड ऑक्सीजन देंगे जिस साइड ऑक्सीजन नहीं है, मीन्स जिधर कार्बोनिल ग्रुप नहीं है उधर ऑक्सीजन देंगे, और जिस साइड कार्बोनिल ग्रुप है उस साइड हम हाइड्रोजन देंगे। बस आपको यही करना है। तो यहाँ पे हम यदि देखें तो यहाँ एच टू देंगे तो ये वापस से सी एच थ्री बन जाएगा, यही वाला प्रोडक्ट ऑप्शन हो गया। और यहाँ पे डबल बॉन्ड को ओ दे देंगे तो वापस से आपको acetone मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ ये चीज समझ में आ गई। बस यही लॉजिक, यही कॉन्सेप्ट आपको यहाँ पे चारों ऑप्शन के साथ लगाना, एक दो तीन चार। तो हम चलिए देखते हैं कि करके सारे में अप्लाई करके ये चीजें। जब यहाँ पे बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो एक साइड एच टू, दो हाइड्रोजन देना और एक साइड आपको डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा देना है। तो देखिएगा ऑक्सीजन ये इस लेफ्ट पार्ट में इसका ऑक्सीजन प्रेजेंट है ना, तो यहाँ पे हम इस साइड एच टू देंगे और इस साइड डबल बॉन्ड ओ देंगे। तो जैसे ही हम डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे देंगे तो देखिए, सॉरी हाँ यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ देंगे, तो जैसे ही हम डबल बॉन्ड ओ देंगे तो देखिएगा यहाँ पे प्रोडक्ट आपका क्या मिल जाएगा, आ, ये आपका कन्वर्ट हो जाएगा। एक काम करता हूँ मैं इसे मिटा देता हूँ पहले। तो देखना यहाँ पे आप सीधा सीधा देख भी सकते हो कि यहाँ पे आपको पेंटेन थ्री ऑन मिल रहा होगा, देख पा रहे हो इस चीज को आप। यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पे जब बॉन्ड को ब्रेक करेंगे तो इधर से C H three, C H two, C पे डबल बॉन्ड हो, फिर C H two, C H three, यानी यहाँ पे आपको एक प्रोडक्ट ये मिल गया। और इधर की बात करें, इस साइड की बात करें, आप यहाँ एच टू दोगे तो जब यहाँ पे एच टू आप दोगे तो आपको देखो क्या प्रोडक्ट मिलने वाला, सी एच थ्री यहाँ से मैं स्टार्ट किया हूँ, फिर सी एच थ्री के बाद सी एच टू आ रहा है, फिर सी एच टू के बाद फिर सी डबल बॉन्ड ओ आ गया, और फिर सी डबल बॉन्ड ओ के बाद यहाँ पे एच टू दिए तो ये C H two, C H three वापस आपको मिल गया। तो यहाँ पे देख सकते हो ये पेंटेन टू, ये पेंटेन थ्री ऑन मिल रहा है और ये भी आपको पेंटेन थ्री ऑन मिल रहा है, जबकि क्या रिएक्टेंट में कहीं भी पेंटेन थ्री ऑन था? नहीं था। इसका मतलब ये हो गया कि ये आपका जो प्रोडक्ट बनाया गया है ये आपका नहीं बनने वाला है। तो आंसर तो आपको पता चल गया, which of the following is not form, answer one ही हो जाएगा। बाय the way हम एक एक करके बाकी तीन ऑप्शन को भी चेक करते हैं और क्या देखते हैं कि क्या सही में ये आपका रिएक्टेंट्स दे रहा है या नहीं दे रहे हैं। तो चलिए कोई बात नहीं, चेक करते हैं आगे। यहाँ पे डबल बॉन्ड को ब्रेक, देखो एक मैंने समझा दिया कि यार किस तरह से हमें पहचानना है रिएक्टेंट की। तो अब यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे जैसे ही डबल बॉन्ड ओ देंगे तो ये C H three, C double bond O, C H two, C H two, C H three, तो देखो ये पेंटेन टू ऑन आ गया, एक दो तीन चार पांच, और ये सेकंड कार्बन पे आपका डबल बॉन्ड ओ आ रहा है, तो पेंटेन टू ऑन ये तो हमें मिल गया। और इधर साइड हमें एच टू देना है, तो जैसे ही हम एच टू देंगे तो यहाँ पे सी था, तो यहाँ पे C H three, C double bond O, C H three means acetone भी मिल गया, तो दोनों मिल गया ना, दोनों मिल गया, इसका मतलब ये वाला प्रोडक्ट बन सकता है। थर्ड में चेक करते हैं, इधर बॉन्ड ब्रेक करेंगे, इधर साइड हम एच टू देंगे और इधर साइड हम ओ देंगे, तो इधर आपका सी एच थ्री, इस कार्बन पे डबल बॉन्ड ओ लगा देंगे और सी एच थ्री, तो ये acetone मिल गया आपको।
और राइट साइड की यदि हम बात करेंगे तो देखो C H three C double bond O C H two C H two C H three, क्योंकि यहाँ पे हाइड्रोजन लगाएंगे ना तो C H three C double bond O C H two C H two C, तो अगेन पेंटेन टू वन मिल गया। तो अगेन यहाँ पे हम देख रहे हैं कि दोनों रिएक्टेंट्स हमें मिल रहे हैं। और फिर हम लास्ट ऑप्शन की बात करें, यहाँ पे बॉन्ड ब्रेक करेंगे, यहाँ ओ यहाँ एच टू आ जाएगा, तो यहाँ पे देखिएगा सी एच थ्री सी पे डबल बॉन्ड ओ आ जाएगा, सी एच थ्री acetone मिल गया हमें अगेन। और इधर की बात करें तो C H three C double bond O यहाँ पे सी एच थ्री मिल जाएगा, क्योंकि दो हाइड्रोजन दे रहे हैं ना, तो इधर भी acetone मिल गया, दोनों साइड acetone मिल रहा है, इसका मतलब ये सेल्फ कंडेंसेशन का प्रोडक्ट हो गया। तो इस तरह से सेकंड, थर्ड और फोर्थ ये तीनों के तीनों ऑप्शंस आपके रिएक्टेंट सॉरी प्रोडक्ट हो सकते हैं, लेकिन जो फर्स्ट ऑप्शन है ये आपका इस दोनों से प्रोडक्ट नहीं बन सकता, इसलिए इस सवाल का सही जवाब हो जाएगा option first. Hope you understand this question. Thank you for watching video.